हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों को इस वीडियो में हंड्रेड प्रतिशत आने वाले पाँच नंबर के महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहा हूँ। बस आपको इनकी ही तैयारी करके अपने वार्षिक पेपर में जाना है। मैं कंफर्म हूँ ये प्रश्न आएगा ही आएगा, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करें कि सर यही आएगा कि नहीं आएगा। ए बी सी तीनों सेट के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि चार नंबर, पाँच नंबर और छह नंबर, ठीक है, ये तीनों जो है चार पाँच छह नंबर के प्रश्न ए बी सी तीनों सेट में सेम रहता है, चेंज नहीं होता है। तो तीनों सेटों के लिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न है ए बी सी तीनों के लिए। तो तीनों सेटों में जो प्रश्न देखने को मिलेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ, बस इसकी प्रैक्टिस कर लेना। प्रैक्टिस करके जाओगे हंड्रेड प्रतिशत पूरा में पूरा बनेगा आपका ये पांच नंबर का प्रश्न। चलो जो जो प्रश्न बताऊंगा उनको देख लेते हैं, ठीक है। ये जो अध्याय है ये बैंकिंग एवं कराधान वाले अध्याय में आपको ये प्रश्न देखने को मिलेगा। इसी अध्याय में मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से पढ़ना है। देखो ये है एक सावधि जमा खाता होता है और एक होता है आवर्ती जमा खाता। दोनों के सूत्र अलग अलग है। आवर्ती जमा खाता के लिए आपको इस सूत्र का उपयोग करना है। जैसे ही प्रश्न में आवर्ती दिया, पूरा प्रश्न पढ़ोगे, खोजोगे कि आवर्ती है कि नहीं, पता चल गया आवर्ती है तो समझ जाओ कि ये सूत्र लगेगा। और इस तरह से सावधि लिखा है, कोई भी जगह सावधि लिखा है, चाहे आगे पीछे कहीं भी सावधि, तो आपको यही सूत्र उपयोग करना है। तो सावधि और आवर्ती का सूत्र याद कर लो, क्योंकि दो टाइप के प्रश्न है, एक सावधि और एक आवर्ती। गारंटी है सावधि और आवर्ती में से दोनों में से कोई एक आपको देखने को मिलेगा। और जो दूसरा प्रश्न आपको देखने को मिलेगा वो है बैंकिंग से है। बैंकिंग वाला वो थोड़ा कठिन प्रश्न है, मैं आपको दिखाऊंगा लास्ट में। उसकी तैयारी मैं आपको कहूंगा कि आप मत करना, कि क्यों इसलिए कहूंगा क्योंकि वो आपसे बनेगा ही नहीं, बहुत टफ है वो। तो अथवा में रहेगा वो, वो प्रश्न फिक्स है, अथवा में आएगा, मैं गारंटी के साथ कहता हूं, मैं बताऊंगा तो वो अथवा में आएगा, लेकिन उसकी तैयारी करना ही नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट है आप ले, आप लोगों के लिए, ठीक है। जो बता रहे हैं उनकी तैयारी कर लो। चलो पहले इस पर चर्चा कर लेते हैं। राम ने बैंक में सावधि जमा खाता जमा के रूप में चालीस हजार रुपये एक वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से जमा किया है। यदि ब्याज छमाही संयोजित होता है तो परिपक्वता के पश्चात राम को कितनी धनराशि प्राप्त होगी। तो देखो मूलधन कितना है चालीस हजार, ठीक है, एक वर्ष और दस प्रतिशत, लेकिन ब्याज की गणना क्या है यहाँ पे देखो छह माही क्या है, छह माही क्या है, तो ये एक साल में कितने बार पटाएगा, दो बार, तो दो छमाही लिखेंगे। और ये छह से भाग दे दे, इसको दो से जो दो निकले उससे भाग दें कितना आ जाएगा, पांच आएगा, तो पांच प्रतिशत आधा हो जाएगा ना, दो हिस्सों में बढ़ जाएगा ये भी प्रतिशत, तो इसको भी दो हिस्सों में इस तरह से बांट दिए। उसके बाद क्या करना है, ये सूत्र लगाना है और जो जो हमने बांटा है उसी को रखेंगे। चालीस हजार पी का मान रहेगा, ठीक है, ये मिश्र धन का सूत्र है, ए बराबर पी कोष्टक के अंदर one plus R upon hundred, ठीक है, ये एन आर का मान कितना निकला है, देखो आर का मान दस था, आधा हो गया, ठीक है, पांच प्रतिशत तो पांच रखोगे यहाँ पे, एन का मान क्या है दो, तो एन का मान दो, बस इसको हल कर दो तो चालीस हजार और ये क्या हो जाएगा पांच एकम पांच बीस हम कट गया, बीस एकम बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटे बीस आ गया, दो है तो दो बार लिखेंगे इस तरह से, और ये शून्य ये शून्य ये शून्य ये शून्य कट गया, ये चार है चार कट जाएगा इससे तो सौ बचेगा, सौ गुणित और इन दोनों को गुणा करो कितना हो गया चार सौ इकचालीस आ जाएगा, जो गुणा करेंगे तो चौवालीस हजार एक सौ आएगा, ठीक है, तो यही क्या है इसका उत्तर है। अब देखो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना, तो जो जो बता रहा हूँ इसकी प्रैक्टिस कर लेना, समझ में आ गया। सावधि जमा खाता, सावधि जमा खाता के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ आवर्ती, एक एक प्रश्न मैं बता रहा हूँ, इसके बाद मैं आपको डायरेक्ट प्रश्न दिखाऊंगा। तो अगर ये प्रश्न समझ में आ गया तो गारंटी आप लोग बना लोगे सभी को। देखो ये है आवर्ती जमा खाता से, मोहन ने बैंक में सौ रुपये प्रति माह की दर से पांच वर्ष के लिए आवर्ती जमा खाता खोला। यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक हो तो पांच वर्ष पश्चात उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी, कितनी धनराशि प्राप्त होगी। तो देखो सौ रुपया कह रहा है तो पी का मान क्या रहेगा, सौ रुपया रहेगा। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, देखो पांच वर्ष, पांच वर्ष को माह में बदलना है क्योंकि ये प्रति माह कह रहा है ना, प्रति माह। अगर यहाँ पे चार रहता तो चार को क्या कहते हैं, माह में बदलते, तीन होता तो भी माह में बदलते। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आवर्ती में वर्ष को माह में बदलना होता है। अगर ये माह में ही दिया होता बारह माह तो हम कुछ नहीं करते, लेकिन ये वर्ष में दिया है इसलिए हम इसे क्या करेंगे, बदलेंगे। तो बारह गुणित कितना कर देंगे, पांच, क्योंकि एक वर्ष में कितने माह होते हैं, बारह, ठीक है, एक वर्ष में बारह माह, तो बारह गुणित पांच, बारह पंचे कितना हो, साठ। तो देखो पांच गुणित बारह साठ माह हो गया, ठीक है। और आर का मान कितना है, छह, तो आर का मान जैसा वैसा रखें। अब सूत्र देखो, पी गुणित आर अपान हंड्रेड गुणित वन अपान ट्वेल्व, ठीक है, बारह माह होता है इसलिए वन अपान बारह है। उसके बाद N, N plus one upon two, याद रखना इसे, ठीक है, इस सूत्र में आपको मान रखना है। एन का मान कितना है, साठ, यहाँ भी साठ रखोगे। आर का मान कितना है, देखो छह, यहाँ पे छह रखें। पी का मान कितना है, सौ। चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरे साइड में, जो जो मैंने कहा ना वही मान वहां पे रख दिया गया है। देखो यहाँ पे रख दिया है, ये देखो, ठीक है। अब हल करेंगे तो ये कट जाएगा कितने से, तीस से, दो एकम दो तीसम से कट गया तीस से, तो ये तीस हो गया, देखो तीस आ गया, और ये कितना आ गया, ये इकसठ, ठीक है, तीस गुणित इकसठ, ठीक है। और ये सौ, ये सौ कट गया दोनों, छह एकम छह दूनी एक बटे दो, सिर्फ बचेगा एक बटे दो, तीस गुणित ये, फिर ये और ये कट जाएगा पंद्रह से, पंद्रह और इकसठ को गुणा करोगे नौ सौ पंद्रह आएगा। अब मोहन को कुल प्राप्त राशि बताना है, ठीक है, तो पी गुणित एन करेंगे, पी का मान कितना है सौ और एन का मान कितना है, एन का मान साठ माह था ना, तो साठ लिखोगे, तो सौ और साठ को गुणा कर दो तो कितना हो गया छह हजार, और ब्याज अभी कितना निकला नौ सौ पंद्रह, तो नौ सौ पंद्रह को इसके साथ जोड़ देंगे तो यह प्राप्त हो गया। तो दो तरीके के प्रश्न आएंगे, मैंने अभी आपको समझाया ना थोड़ा सा, ठीक है। एक है सावधि, एक है आवर्ती। सावधि का सूत्र अलग है, आवर्ती का सूत्र अलग है। बस इतना याद रखो कि सावधि के लिए आपको कौन सा सूत्र उपयोग करना है, आवर्ती के लिए कौन सा सूत्र करना है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखो प्रश्न को, अब सभी के प्रश्नों को सिर्फ उत्तर बताऊंगा, आप लोग देख लेना, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना। देखो संतोष कुमार ने छत्तीसगढ़ विकास बैंक सौ रुपए की मासिक आवर्ती, आवर्ती बोला है, ठीक है, मुझे पता है सूत्र कौन सा लगेगा, तुम्हें भी पता चल गया। अब देखो यहाँ पे क्या है, छह माह का है, तो माह को क्या हम चेंज करेंगे, नहीं ना, मैंने बताया था वर्ष होता तब उसे माह में चेंज करते, छह है तो छह को छह कर रखेंगे, ठीक है, के लिए खोला। यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक हो तो छह माह पश्चात इसे कितनी परिपक्वता राशि प्राप्त होगी। तो देखो पी का मान, एन का मान माह में ही दिया है, कुछ नहीं करेंगे। अगर वर्ष में होता तो इसको बारह से क्या कर देते, गुणा कर देते। और ये आर का मान ये। अब आवर्ती जमा खाता का सूत्र देख लो, ये सूत्र है, जैसे ही हम मान रखेंगे तो यहाँ पे दस दशमलव पचास आ गया, फिर पी गुणित एन प्लस ब्याज ये लगा देंगे, ये उत्तर आ जाएगा, ठीक है। यही आपको सीखना है, यहाँ से गारंटी है कि दो तरीके की प्रश्न आएँगे, इन दोनों में से एक आएगा ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। एक व्यक्ति ने भारतीय स्टेट बैंक में एक सौ पचास रुपये प्रति माह की दर से दो वर्ष, यहाँ पे दो वर्ष क्या करना है भाई, बारह से गुणा कर देना है, कितना हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस, चौबीस माह हो जाएगा। आवर्ती में हम क्या करते हैं, देखो आवर्ती जमा है ना, आवर्ती जमा हम क्या करते हैं, माह हमें चेंज करते हैं वर्ष को, हो गया। इसके बाद यहाँ पे दर, दर कुछ नहीं करेंगे, किसी को कुछ नहीं करेंगे, जैसा वैसा रखेंगे, ठीक है। इसके बाद दो वर्ष बचा धनराशि बताना है, ठीक है। तो देख लो यही बस हमने चेंज किया, माह में चेंज हो गया, सूत्र लगा दो, सूत्र लगा के बस आपको क्या करना है, ये हल कर देना है, हल करोगे तो ये उत्तर आ जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ भी आवर्ती बोला है, दो सौ रुपया, पांच वर्ष, पांच गुणित कितना करेंगे, बारह, कितना हो बारह मच्चे साठ, देखो साठ माह हो गया, वर्ष को हम माह में चेंज करेंगे, बाकी सब जैसा वैसा लिख देंगे, फिर वही सूत्र लगाएंगे, देख लो ये वही सूत्र लगा दिए और उत्तर आ गया यहाँ पे ये, ठीक है। सब सेम टू सेम हल है, हर का सोल्यूशन एक जैसा है, अलग नहीं है। आवर्ती के जितने भी प्रश्न है सबका एक जैसा है और सावधि का सबका एक जैसा है। ये भी आवर्ती से देखो सौ रुपये प्रति माह कह रहे हैं, मतलब पी का मान दस वर्ष, दस गुणित कितना करोगे साठ, दस गुणित बारह करोगे ना, एक सौ बीस माह, एक सौ बीस माह हो जाएगा। और ये यहाँ पे देखो क्या दिया है इस बार, इस बार थोड़ा सा चेंज किया है, क्या चेंज कर दिया है कि इस बार प्रतिशत नहीं दिया है, इस बार क्या दिया है, जो ब्याज हमें प्राप्त होता था ना उसको दिया है, ठीक है। तो ये मान दिया है इस बार, तो हम निकालेंगे क्या, इस बार हम निकालेंगे दर निकालेंगे, ठीक है। दर निकालना है तो सूत्र वही रहेगा, कुछ नहीं करना है आपको। देखो मैं आपको बताता हूँ, ब्याज का मान इस बार दिया है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है सूत्र में, ब्याज लिखा है, तो ये जो ब्याज का मान है तीस पच्चीस जो दिया है ना वो ब्याज का मान है, बाकी यहाँ पे रखो आर का मान तो पता नहीं है, तो हल करते जाएंगे ऑटोमेटिकली ये कट के आर का मान निकल जाएगा, ठीक है। आगे देखो ये आवर्ती जमा खाता से ये भी प्रश्न, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो अब इसको बताने की जरूरत तो नहीं है पूरा समझाने की, ठीक है। ये प्रश्न देख लो, इसका उत्तर ये रहा, प्रैक्टिस कर लेना, एक दो प्रश्न प्रैक्टिस करोगे उसके बाद सब प्रश्न समझ में आ जाएगा आवर्ती का। और ये भी आवर्ती का है क्या, हाँ ये भी आवर्ती का है, ठीक है। इसमें क्या बताना है, इसमें हमें एक मिनट, इसमें भी प्रतिशत बताना है, ठीक है। जैसे अभी मैंने बताया था उससे पहले वाले प्रश्न में, बस यहाँ पे देखो सौ है, दो सौ बाईस रुपये दिया है, ये क्या है, ब्याज है, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तीन वर्ष, वर्ष भी दिया है, तो सिर्फ क्या करेंगे, तीन को क्या करेंगे, कितने से गुणा कर देंगे, बारह से, बारह चौबीस बारह छत्तीस, तो छत्तीस माह हो जाएगा, ठीक है। फिर आर का मान निकाल लेंगे, आसानी से निकल जाएगा, ये रहा। अब यहाँ पे देखो ये जो है सावधि से, सावधि के सूत्र याद रखना आप, ये सावधि चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए दो लाख रुपए निवेश करता है, तो परिपक्वता के समय कितनी धनराशि प्राप्त होगी यदि ब्याज की वार्षिक संयोजी किया जाए। ये प्रश्न मुझे लगता है नहीं आएगा, फिर भी मैं आपको दे रहा हूँ प्रैक्टिस करने के लिए, क्या आ, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना है, इंपॉर्टेंट है। इससे पहले वाले में मैंने बताया था कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मैंने कहा था, उनमें से थोड़ा सा चेंज करके ना ऊपर नीचे को दे दिया था, आपको बताया था आ, कौन से में, अंग्रेजी में ऐसा हुआ था ना, तो आगे पीछे कर दिया, इसलिए हम छोड़ेंगे नहीं, प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा।
ठीक है, तो यहाँ पे देखो आर का मान, एन का मान, वर्ष दिया है दो वर्ष इसलिए, और दो लाख क्या पी का मान है। ये आगे पीछे लिख सकता है, लेकिन आपको समझना है जो सबसे बड़ा मान होता है वो पी का मान होता है, फिर ये चार प्रतिशत और फिर दो, ठीक है। इसके बाद ये सूत्र में मान रख दो, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ये वर्ष में बताना है इसे, वार्षिक संयोजक है। अगर छमाही तिमाही कहते तो ये एन का मान और आर का मान चेंज हो जाता, अभी यहाँ पे चेंज नहीं होगा, ठीक है, वार्षिक करना है तो, तो यहाँ पे बस मान रख दो, मान रखोगे तो आपका उत्तर आ जाएगा, आसान है। वैसे ही देखो यहाँ पे एक और प्रश्न, ये भी क्या है, सावधि से, देखो सावधि लिखा हुआ है तो ये बीस हजार पी का मान दो वर्ष है, एन का मान, ठीक है, और छह प्रतिशत क्या है ये, और यहाँ पे देखो अब छह माही कह दिया तो क्या क्या चेंज हो जाएगा, वर्ष भी चेंज होगा और प्रतिशत भी चेंज होगा, ठीक है। वर्ष कैसे चेंज होगा, छह माही मतलब एक साल में चार बार पटाएगा, ए सॉरी दो बार, तो दो साल में कितने बार, चार बार, तो चार छह माही हो जाएगा, कितना हो जाएगा, चार छह माही, ठीक है, चार छह माही निकाल, देखो यहाँ पे इन्होंने निकाला भी है चार छह माही, मैं ऐसे ही बता दिया तुक्का, आप ऐसे ही लिख देना सीधा, आपको दिमाग लगाना है, दिमाग लगा के लिख देना, कोई काट फिट नहीं, ये इतना होता है, इस बगल में लिख देना कि चार छह माही, और इसके बाद प्रतिशत का क्या करना है भाई, इसको जो दो है ना उससे क्या कर देंगे, एक साल में दो बार पड़ा है, दो से इसको भाग दे देंगे, तो छह को दो से भाग करेंगे कितना है तीन, तो तीन पर इससे डायरेक्ट तीन लिख देना, समझ में आ गया, यही तरीका है इसका। इसके बाद जो मान निकला है ना चार और छह, एन का मान हम कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे चार रखेंगे, और तीन कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे आर के जगह में। बस अब हल कर दो, हल करना आसान है, ठीक है, हल करोगे तो ये रहा आपका उत्तर आ जाएगा। फिर ये ग्यारहवां प्रश्न देखो, इसमें क्या बताना है भाई, एक वर्ष सावधि, सावधि जमा खाता है, इसमें भी छह प्रतिशत दिया हुआ है, तो क्या बताना है धन कितनी होगी, ठीक है, आसान प्रश्न ये भी, कितनी नियत होगी, देखो बहुत आसान है, मैं यहाँ पे पूरा सिखा रहा हूँ। ये हो गया, और छह माही करना है यहाँ पे, हाँ तो छह माही करना है, तो देखो क्या होता है, ये कितना हो जाएगा, दो वर्ष है तो चार बार पटाएगा, चार छह माही लिख दो सीधा, पहला निकल गया आपका, ठीक है, एक वर्ष में दो, तो चार बार हो गया, ठीक है। यहाँ पे एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पे कितने वर्ष दिया है, पहले मैं एक वर्ष, सॉरी यहाँ पे देखो एक वर्ष दिया है, तो दो छमाही होगा ना, दो छमाही, और दो से क्या करना है, प्रतिशत को भाग दे देना, तीन प्रतिमाह निकल जाएगा, ठीक है, प्रति छमाही निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे रखो मान, और मान रखने के बाद हल करोगे तो ये पूरा हल करने के बाद ये मान आपको प्राप्त हो जाएगा। यही क्या है इसका उत्तर है, आसान है, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बताया था कि मैंने आपको कहा था कि वाणिज्यिक प्रश्न भी आएगा, लेकिन इसकी प्रैक्टिस आपको नहीं करना है, ये आएगा हंड्रेड प्रतिशत आएगा, लेकिन नहीं बनाना है, ये बनेगा भी नहीं आपसे, ये बहुत कम कठिन रहता है। दो टाइप के प्रश्न मैंने बता दिए, बस उन दोनों में फोकस करो, जो मैंने बताया ना ग्यारह बारह प्रश्न, बस उसमें फोकस करो, ठीक है। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, मत देखना, मैं डायरेक्ट बोल रहा हूँ मत देखना, ठीक है, कंफर्म कह रहा हूँ मत देखना, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन ये दो प्रश्न नहीं आएंगे, एक आएंगे, ठीक है। तो देख यहाँ पे उत्तर भी दे रहा हूँ, क्या उत्तर दूं इसको जब बनाना ही नहीं तो, ठीक है। एक तो फिक्स है, जो फिक्स है मैंने बता दिया, बस प्रश्न दिखा रहा हूँ, ये देख लो, ठीक है। ये है इंपॉर्टेंट वाला प्रश्न है, मैं दिखा बस रहा हूँ, उत्तर बताने की जरूरत नहीं, मैं प्रैक्टिस ही मत करो कह रहा हूँ मैं ये, क्योंकि ये आएगा भी तो भी नहीं बनेगा आपसे, क्योंकि ये बहुत टफ है। और एक प्रश्न जो है आवर्ती या सावधि, इन दोनों में से एक आएगा ही आएगा, ये दोनों में से, तो वो बन जाएगा आपसे। और ये वाला प्रश्न देखो, ये क्या है, आवृत्ति से, तो आवृत्ति का सूत्र लगा देना, बन जाएगा, बहुत आसान है ये प्रश्न, ये देख लो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है तो मैं दिखा देता हूँ। और ये रहा, इसमें प्रैक्टिस करना, ये वाला प्रश्न भी प्रैक्टिस कर लेना, मोहन कृषि वाला, ठीक है, इसमें इसको भी प्रैक्टिस कर लेना, ये सरल प्रश्न है। तो अभी मैंने आपको पाँच नंबर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बता दिया, ठीक है। अब एक और अध्याय है, वहां से भी पांच नंबर के प्रश्न आएंगे, उनको भी देख लेते हैं। इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं। देखो अध्याय जो तेरह है ना, ये जो रचना है, यहाँ से आपको पांच नंबर के प्रश्न देखने को मिलेगा, पांच नंबर के प्रश्न। तो यहाँ पे पांच नंबर, एक मिनट एक मिनट, अध्याय तेरह वही अध्याय है क्या, अध्याय तेरह, एक मिनट, ज्यामिति रचना, हाँ अध्याय तेरह, ठीक है। अध्याय तेरह में पांच नंबर के प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। इसमें पंद्रह प्रश्न है, अगर पंद्रह प्रश्नों की प्रैक्टिस कर लो तो बहुत अच्छी बात है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पहला वाला देख लो। इसमें सिर्फ रचना करना है, मैंने रचना करना आप लोगों को सिखा दिया है, ठीक है। रचना कैसे करते हैं एक बार पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा। इतना समय नहीं है कि मैं आपको रचना करना सिखा दूं, ठीक है। चलो तभी एक प्रश्न बता देता हूँ क्या करते हैं रचना जब भी करते हैं। देखो एक त्रिभुज पी क्यू आर की रचना कीजिए, साथ ही साथ एक और ए बी सी त्रिभुज की रचना कीजिए कह रहा है, ठीक है, जिसमें ए बी बराबर दो अपान तीन पी क्यू। अगर ये प्रश्न आएगा तो फिर तो हो जाएगा टेंशन, है ना। तो त्रिभुज ये दिया हुआ है, प्रश्न में दिया है वही त्रिभुज है, ए बी सी की हमें क्या करना है, रचना करना है। देखो पूरा आप करते हैं, ये पूरा दिया है क्या कि हमें लिख देना है, पहले पूरा प्रश्न को लिख दिया जाता है, फिर हम करेंगे रचना के पद। ये इस प्रकार से चित्र बनाएंगे, देख लो, याद रख लो ना, चित्र इस प्रकार से बनेगा इस प्रश्न में। और इसके बाद किसी भी माप का क्या करेंगे, एक सबसे पहले त्रिभुज बनाएंगे, जो दिया है वो त्रिभुज है पी क्यू आर दिया हुआ है। अब इसी पी क्यू आर में क्या करेंगे, चेंज करते जाएंगे। देखो शीर्ष पी से पी एक्स खींचा, ठीक है, पी एक्स से ये देखो पी एक्स इन्होंने खींचा, इस प्रकार खींचे ताकि क्यू पी एक्स बराबर न्यून कोण बने, ठीक है। यहाँ पे देखो ये न्यून कोण बन गया, ठीक। इसके बाद क्या कर रहा है, फिर से पी एक्स पी पर पी के प्रारंभ करके तीन बराबर चाप पी वन, देखो P one P two P three इस पे काट रहे हैं, P one P two P three बराबर बराबर चाप काट रहे हैं, जिसको पी से पी वन की दूरी, ये दोनों ये सभी की दूरी है, पी वन पी टू की दूरी बराबर है, पी टू पी थ्री की दूरी बराबर है, इस तरह से दूरी बराबर बताना है, ठीक। ये भी कंप्यू क्लियर हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या करो, पी थ्री क्यू को मिलाया, देखो यहाँ पे क्या किया, पी थ्री क्यू इसे इसको भी मिलाया, ठीक है, इस तरह से तो इन्होंने मिला दिया कह रहा है। फिर क्या करेंगे, एल यहाँ पे क्या कर देंगे, प्रतिच्छेदी रेखा है कह रहा है। और इसके बाद पांचवा टॉपिक क्या है, ए एक्स खींचे जिसमें बिंदु बी इस प्रकार लिया कि ए बी बराबर क्या बन गया, पी एल बन गया, ए बी बराबर पी एल। तो देखो यहाँ पे छोटे वाले में बताया ना, ये है, ठीक। और इसके बाद दो पॉइंट यहाँ पे है। चलो मैं यहाँ पे सिर्फ प्रश्न बता रहा हूँ क्योंकि समझाऊंगा तो और ज्यादा समय लगेगा, और मैं वीडियो देख रहा हूँ कि लंबा बनते जा रहा है तो इतना लंबा मैं नहीं बनाऊंगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लेना, ठीक। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या करना है, रचना करना है। इसका पूरा उत्तर मैं आपको दिखा देता हूँ। रचना पांच से सात पॉइंट में ही होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो सात पॉइंट लगा हुआ है।
सात पॉइंट, और ये इसके दूसरा है, जो चित्र बचा हुआ था ना उसको दिखा देता हूँ अब। ये ये पॉइंट है, इसमें नौ पॉइंट में दिया हुआ है, और ये रहा इसका चित्र और उसका उत्तर, ठीक है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट तो इतना नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें कुल जितने भी प्रश्न है उसको देखना है आपको, ये प्रश्न देख लेना, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। ये वाला हो गया, समय मिले तो प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, इन प्रश्नों की। और ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, इतना भी नहीं है, इसका भी समय मिले तो प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। ये प्रश्न का उत्तर दिखा दे रहा हूँ, इसका आधा जो उत्तर है वो ये रहा, ठीक है। समय मिले तो ये प्रैक्टिस करने के लिए मैं बोल रहा हूँ। वैसा ही ये प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, ठीक है, इसको देख लेना। ये समय मिले या ना मिले इसको देखना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। ये प्रश्न है तीन बट्टे चार बट्टे तीन गुना वाला है ना, प्रश्न जो है एग्जाम में आते हैं। और रचना के पद इस प्रकार से आपको करना है, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये सारे प्रश्न आपको आसानी से परीक्षा बोध में मिल जाएगा, चाहे वो नया परीक्षा बोध हो चाहे वो पुराना परीक्षा बोध हो, ठीक है, उसमें मिल जाएगा ये सारे प्रश्न। यहाँ तक हो गया, ठीक है। छठवां प्रश्न देखो, ये ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसकी भी प्रैक्टिस कर लेना है। P Q R Q Q R बराबर छः है, इस तरह से मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट को पहले ही बता दिया था तुम लोगों को, बहुत पहले मैंने बता दिया था कि ये वार्षिक पेपर में आने वाले प्रश्न है, ठीक है। यहाँ तक हो गया। और ये एक तो अथवा में भी ये देखने को मिलेगा, टेंशन नहीं लेना है तुम्हें, बहुत सारे प्रश्नों को नहीं देखना है, कुछ प्रश्नों को छोड़ने के लिए इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अथवा में आएगा ही आएगा, ठीक है। ये रहा, यहाँ से दो प्रश्न आएंगे, एक अथवा में आएगा और एक आपको अलग से देखने को मिलेगा। फिर ये वाला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं इसको भी, ठीक है। ये हो गया, और ये इसका चित्र और ये इसका उत्तर, ठीक है। ये आठवां प्रश्न भी देखो, आठवां भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लो, ये रहा और ये इसका चित्र है, ये वाला। फिर नौवां दिखाता हूँ, नौवां प्रश्न देखो, ये नौवां प्रश्न है, ठीक है। अथवा में इसे इस नाम से भी बोलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आया भी है 2022 में, तो 2022 में आए हुए प्रश्न कभी भी एग्जाम में नहीं आते हैं, फिर भी बाई चांस एक आध दो प्रश्न क्या होता है रिपीट हो जाते हैं, इसलिए देखना पड़ता है। और ये रहा ये प्रश्न, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, देख लेना। ये रहा रचना के बाद ये, अब इसके बाद ग्यारहवा दिखाता हूँ। ग्यारहवा तो मोस्ट आईएमपी है, मोस्ट आईएमपी प्रश्न, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाला प्रश्न देख लो, ठीक है। ये रचना करना है, सब रचना वाले हैं, एक रचना समझ गए तो सबके रचना बना लोगे, ठीक है। ये हो गया ये वाला, ये कुछ ज़्यादा टफ है, मुझे नहीं लगता है कि ये प्रश्न आएगा। अगर समय मिले तो इसकी प्रैक्टिस कर लेना। दस ग्यारह प्रश्न ही आपको इसमें देखना है, ज़्यादा प्रश्न नहीं देखना है। पंद्रह है, पंद्रह सोलह प्रश्नों में दस ग्यारह देखना। और ये इसका चित्र है, ठीक है, चित्र भी देखना पड़ेगा आपको, बनाना है, प्रैक्टिस करना है। पाँच नंबर का प्रश्न है, हलवा में नहीं मिलेगा ये पाँच नंबर, प्रैक्टिस से ही मिलेगा। रटो जो भी करो, अगर आप रट सकते हो तो रट लो, चित्र को रट सकते हो तो दिमाग में बैठा लो, बार बार देखो, गारंटी ये प्रश्न है, ये सभी जो मैं बता रहा हूँ वो आएगा।
ठीक है, ये भी देख लो, चौदहवां प्रश्न है, इसका चित्र दिखा देता हूँ, ये रहा। ठीक है, पंद्रहवां प्रश्न देखो, ये रहा पंद्रहवां प्रश्न, और इसका जो आधा हिस्सा है वो यहाँ पे है। ठीक है, और एक और है सोलह है। सोलह प्रश्न यह है, छात्र स्वयं करे कह, कह के यहाँ पे कह दिया है, क्योंकि ये जो प्रश्न है वो पीछे वाले प्रश्न में है ना, ए पैंतालीस और ये दिया हुआ है, जैसे कि मैं दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पे बारहवां प्रश्न में है ना, तो सेम टू सेम बारहवां जैसा है, बस मान को बदल दिया है। यहाँ पे कितना कर दिया है, सात है, वहां पे छह था। ठीक है, बाकी बी का मान वहां पे ए का मान दिया था पैंतालीस और यहाँ पे सी का मान कितना दिया है, तीस दिया है, तो उसी तरह साठ दिया है। तो सेम टू सेम जैसे सोलहवां बन, मतलब बारहवां बनेगा वैसे ही सोलहवां बनेगा। ठीक है, तो ये प्रश्न मैंने बता दिया, पांच नंबर में ही आपको ये देखने को मिलेगा। तो पांच नंबर के पूरे प्रश्न मैंने बता दिए। अब बाकी आपका चार नंबर वाला, चार नंबर वाला भी मैं जल्दी बता दूंगा।